गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो? दिवाली का वैकेशन कैसे रहा? यस, बहुत अच्छा, very good. Happy new year to all. अब कुछ पढ़ाई भी स्टार्ट कर ली जाए, दिवाली का वैकेशन बहुत हो गया। तो आज हम पढ़ने वाले हैं English Grammar का lesson number 9, Has and Have. Has का यूज हम कहाँ करते हैं और Have का यूज कहाँ करना है उसके बारे में हम, हम ये चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। जनरली Has और Have का यूज हम कब करते हैं? जब हमें कुछ ऐसी बात बतानी हो कि ये मेरी है, उस तरीके से कुछ भी बताना हो तब हम, अ, Have और Has का यूज करते हैं। Now let's see use of has. Has का यूज हम कहाँ कर सकते हैं? जैसे कि Parth has a red ball. ये पार्थ है, अगर हम ऐसा कंसिडर करें तो उसके पास ये रेड कलर का बॉल है, तो, अ, Parth has a red ball, इस तरीके से हम यूज कर सकते हैं। फिर है Priya has a beautiful frock. Priya के पास बहुत ही सुंदर फ्रॉक है। Giraffe has long neck. Giraffe देखो एक सिंगुलर नाउन है, जिराफ एक ही जिराफ है, बहुत सारे जिराफ है तब भी हम Has use नहीं कर सकते। जिराफ एक अकेला है तब हम Has use कर सकते हैं। Giraffe has a long neck यानी कि जिराफ की बड़ी सी, अ, डोक होती है, नेक उसकी बहुत लंबी होती है। Bird has wings, जो बर्ड होता है पक्षी, उसके पंख होते हैं। Table has a four leg, table के चार पैर होते हैं, राइट। तो हम Has का यूज कहाँ कर सकते हैं? अगर किसी लड़के के बारे में, यानी ही, she, it, यानी लड़के के बारे में, लड़की के बारे में, एनिमल, प्लेस और एनिमल, प्लेस, बर्ड उसके बारे में हो तब हम Has use कर सकते हैं। और एनीथिंग हो उसके बारे में, लेकिन वो सिंगुलर होनी, सिंगुलर यानी सिर्फ वन होनी चाहिए। नेमिंग वर्ड्स है वो एक ही होने चाहिए, तब हम यूज कर सकते हैं Has. We use hash with he, she, it and naming words, that means one. यहाँ पे देखो जिराफ है, the bird है, टेबल है, वो सारे नेमिंग वर्ड्स है। पार्थ है, प्रिया है, ये सारे नेमिंग वर्ड्स है और वो सिर्फ सिंगल है, एक ही है, तो वहां पे हम Has का यूज कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कहाँ पे हम Have का यूज करना है। जैसे कि मेरे ब-, लंबे बाल है तो मैं क्या बोल सकती हूँ, I have long hair, यानी मेरे बाल लंबे हैं। We have new house, हम मेरे पास नया घर है। तो वी के साथ भी Have का यूज होता है, आई के साथ भी Have use होता है। फिर अगर आप किसी आपके सामने जो खड़ा है उसके बारे में बात करें तो क्या बोल सकते हैं, you have new Barbie doll, आपके पास नई बार्बी डॉल है।
फिर They have, ये फैमिली है, They have a red car, उनके पास लाल कलर की कार है। फिर The mice have cheese, देखो एक एक अगर होता, एक अगर होते तो उसे माउस कहते, लेकिन ये बहुत सारे एक से ज्यादा है इसलिए उसे माइस कहेंगे। The mice have cheese, एक से ज्यादा लोग हो अब उसे उसकी जगह पे हम Have का यूज करते हैं। और यहाँ पे देखो same way, giraffe have long neck, giraffes, यहाँ पे बहुत सारे जिराफ्स है इसीलिए हमने Have use किया। आगे के पिक्चर में सिर्फ एक ही था जिराफ, इसीलिए हमने Has use किया, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे एक से ज्यादा जिराफ्स है इसीलिए उनके जगह पे हमने Have का यूज किया। हमें Have कहाँ पे यूज करना है? We use have with I, we, you, they and naming words. That means more than one, एक से ज्यादा हो तब हम Have का यूज कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एक टेबल है जिसमें बताया गया है किस तरीके से Has और Have का यूज कर रहा है। जैसे कि अगर मैं खुद के बारे में बोलूँ तो I have a bag, मेरे पास बैग है। अगर मेरे और आपके दोनों के पास बैग है तो हम क्या बोल सकते हैं? We have bags, दोनों के पास बैग है। अगर आप अकेले के एक फॉर एग्जाम्पल स्तुति ले लो, स्तुति के पास अगर बैग है हम क्या बोलेंगे? यू, अगर मेरे सामने स्तुति खड़ी है तो मैं स्तुति को क्या बोलूंगी? You have a bag. अब हम Have का यूज कर सकते हैं। सेम वे एक से ज्यादा हो, आप सभी बच्चे हैं फर्स्ट स्टैंडर्ड के, राइट? तो अभी सभी के पास बैग है तो मैं क्या बोलूंगी? You have bags, आप सभी के पास बैग्स है। फिर है ही, यानी किसी लड़के के बारे में बात कर रहे हैं तो क्या यूज करना है? He has a bag. लड़की के बारे में बात कर रहे हैं तो she has a bag. फिर कोई, जैसे कि यहाँ पे डॉग के बारे में बात कर रही हूँ, तो it has a long tail, और लिख सकते हैं dog has a long tail. और सेम वे बहुत सारे हो, मेरे पास नहीं है लेकिन आप लोगों के पास है, तो क्या बोलेंगे? दे, मैं क्या बोलूंगी? They have bags, उन लोगों के पास बैग्स है। पता चला Have हमें कहाँ पे यूज करना है और Has हमें कहाँ पे यूज करना है, ठीक है। Thank you.